Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे लव लिव रिलेशन पर रेप नहीं। हाल ही में Karnataka High Court ने Live In relationship से जुड़े रेप के एक मामले में आरोपी लड़के को निर्दोष बताकर बरी कर दिया है। इस मामले में high court ने जो फैसला सुनाया है उसके अनुसार ऐसा संभव नहीं है कि लड़के की सहमति के बिना दोनों पाँच साल तक एक दूसरे के साथ रिलेशन में रहे हों। इतने लंबे समय तक इस रिलेशन का चलना ही आईपीसी की धारा 375 और धारा 376 के लगाए गए रेप के आरोपों को कमजोर करते हैं, ऐसा कहना है Karnataka High Court का। आइए चलिए देखते हैं कि पूरा मामला क्या है। 12 साल पहले Mallikarjun देसाई गोदर की मुलाकात Rashmika नाम की एक लड़की से हुई। इस मुलाकात के बाद धीरे-धीरे दोनों के बीच दोस्ती हो गई। पिछले पाँच साल से Mallikarjun अपनी प्रेमिका Rashmika के साथ Live In relationship में रह रहे थे। जाति अलग होने की वजह से दोनों की शादी नहीं हो पाई। इसके बाद Rashmika ने Mallikarjun के खिलाफ आईपीसी की धारा 376, 376 2N के तहत रेप और 354 के तहत छेड़छाड़, 406 के तहत भरोसा तोड़ने, 504 के तहत जानबूझकर अपमान करने, 323 के तहत मारपीट करने और 506 के तहत धमकी देने के आरोप में केस दर्ज करवाया। लड़की ने बताया कि Mallikarjun ने शादी के झूठे वादे कर उसके साथ संबंध बनाए, इसलिए वह रेप का आरोपी है। Mallikarjun के बचाव में उसके वकील ने कहा कि दोनों कपल एक दूसरे से शादी करना चाहते थे, लेकिन जाति अलग होने की वजह से Mallikarjun के प्रयासों के बावजूद शादी नहीं हो सकी। आखिरकार उनकी रिलेशनशिप टूट गई। ऐसे में Mallikarjun के खिलाफ रेप का ये आरोप सही नहीं है। लड़की का आरोप है कि Mallikarjun ने शादी के झूठे वादे करके उसके साथ संबंध बनाए, जो रेप करने जैसा ही है, जबकि ये आरोप किसी भी तरह से सही नहीं है क्योंकि दोनों ने सहमति से संबंध बनाए हैं। अब इस पूरे मामले पर high court का क्या मत है? इस मामले पर Karnataka High Court की सिंगल बेंच के सामने सुनवाई हुई थी। इसके बाद फैसला सुनाते हुए जस्टिस एम नागा प्रसन्ना ने कहा कि मुमकिन है कि लड़की ने शख्स को संबंध बनाने की इजाज़त एक, दो या तीन बार नहीं बल्कि पाँच साल में कई बार दी होगी। केस की चार्जशीट में इस बात का जिक्र है कि दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। ऐसे में यह नहीं कहा जा सकता कि महिला की इच्छा के बिना ये सब संभव है।
इसके साथ ही जस्टिस नाग प्रसन्ना ने लड़के के खिलाफ आईपीसी की धारा 376, 376 2 एंड 354, 406 और 504 के तहत लगाए गए रेप, सुनियोजित धोखाधड़ी, छेड़छाड़ और धमकी के आरोपों को खारिज कर दिया है। हालांकि कोर्ट ने लड़के के खिलाफ सामान्य मारपीट करने के आरोप में आईपीसी की धारा 323 के तहत दर्ज एफआईआर को बरकरार रखा है। इस मामले के सामने आने के बाद बहुत से विवाद छिड़ गए हैं और बहुत से प्रश्न खड़े हो गए हैं। शादी का झांसा देकर संबंध बनाना अपराध है, लेकिन रेप नहीं, ऐसा क्यों है? शादी के लिए झूठा वादा करके संबंध बनाना सिविल और क्रिमिनल अपराध है, लेकिन उसे आईपीसी की धारा 375 के तहत बलात्कार नहीं माना जा सकता। इसके पहले भी केरल high court समेत दूसरे कई अदालती फैसलों में कहा गया है कि Live In relation से उपजी खटास के मामले में रेप की एफआईआर करवाना गलत है। अगर कोई व्यक्ति लंबे रिश्ते के बाद शादी से इनकार करता है तो उसके लिए रेप का अपराध नहीं बनाया जा सकता। आईपीसी के तहत किसी भी अपराध को साबित करने के लिए मंशा होना जरूरी है, इसलिए सहमति के आधार पर बनाए गए संबंधों को कई साल बाद रेप बनाना आपराधिक कानूनों का दुरुपयोग है। इस लिहाज से Karnataka High Court का ये फैसला कानून के मुताबिक है। लिव इन और लव रिलेशनशिप को लेकर दो मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं? तो भारत में इस तरह के लव रिलेशनशिप या Live In relationship को लेकर कोई कानून नहीं है। ऐसे में अदालतें मौजूदा कानून की व्याख्या करके और पहले के फैसलों के जरिए इस तरह के मामलों में फैसला सुनाती है। 1978 में बद्री प्रसाद और डिप्टी डायरेक्टर ऑफ कंसोलिडेशन के केस में supreme court ने कहा कि रिलेशन और Live In relationship को लेकर भले ही कानून नहीं है, लेकिन ये उम्र, सहमति और कंसेंट जैसी चीजों पर निर्भर करता है। देश में रिलेशनशिप और Live In relationship की व्याख्या मुख्य रूप से दो मौलिक अधिकारों के कानून पर निर्भर करती है। पहला है अनुच्छेद 19 ए, बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का ये अधिकार देता है। दूसरा है अनुच्छेद 21, जो कि जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार देता है और ये सभी भारतवासियों का ये मूल अधिकार है। ये दोनों कानून हर इंसान को ये अधिकार देते हैं कि वह अपनी जिंदगी पूरी आज़ादी के साथ अपने तरीके से जी सकता है, जब तक कि कोई कानून उसे ऐसा करने से नहीं रोकता हो। एक इंसान जिसके साथ और जैसे चाहे रह सकता है। supreme court ने 2006, 2010 और 2013 में तीन अलग-अलग मामलों में फैसला सुनाते हुए कहा था कि वयस्क होने के बाद कोई भी व्यक्ति किसी के भी साथ रहने या शादी करने के लिए स्वतंत्र होता है। कोर्ट के इस फैसले के बाद भारत में रिलेशनशिप में साथ रहने वालों को कानूनी मान्यता मिल गई थी। लव रिलेशनशिप और Live In relationship में क्या अंतर होता है?
लव रिलेशनशिप में दो अडल्ट एक दूसरे से प्यार करते हैं लेकिन साथ नहीं रहते हैं। वहीं Live In relationship में दो बालिग या अडल्ट आपसी सहमति से एक दूसरे के साथ रहते हैं। उनका रिश्ता पति पत्नी की तरह ही होता है, लेकिन वो दोनों एक दूसरे के साथ शादी के बंधन में नहीं बंधे होते हैं। एक सवाल ये है कि लिव इन में रहने वाला पुरुष अगर अपनी महिला पार्टनर के साथ मारपीट करे तो क्या होगा? इसका जवाब है, महिला पार्टनर ऐसी सिचुएशन में घरेलू हिंसा एक्ट की धारा 12 के तहत उस पर केस दर्ज करवा सकती है। इसकी शिकायत डायरेक्ट मजिस्ट्रेट को की जा सकती है। इसके अलावा घरेलू हिंसा एक्ट की धारा 18 के तहत महिला पार्टनर प्रोटेक्शन ऑर्डर की भी डिमांड कर सकती है। मजिस्ट्रेट पूरे मामले को सुनकर जो भी फैसला सुनाते हैं, अगर उस फैसले को पुरुष नहीं मानता है तो उसे एक साल की सजा या बीस हजार का जुर्माना या धारा इकतीस के तहत दोनों तरह की सजा हो सकती है। लिव इन में पैदा होने वाले बच्चों के क्या अधिकार हैं? अगर Live In relationship में रहने वाले दोनों पार्टनर में से कोई भी एक पहले से शादीशुदा हो, तब भी क्या उसे लिव इन में रहने का अधिकार है? तो इसका जवाब है, लिव इन में दो ऐसे ही लोग रह सकते हैं जिनकी पहले से कोई शादी ना हुई हो, दो तलाकशुदा लोग या फिर जिसके पार्टनर की मौत हो चुकी हो, ऐसे लोग लिव इन में साथ रह सकते हैं। क्या Live In relationship में रहते हुए भी कोई बच्चा गोद ले सकता है? तो लिव इन में रह रहे लोग अलग-अलग नियमों के तहत बच्चा गोद ले सकते हैं। लिव इन में रहने वालों का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है। ऐसे में लड़का या लड़की व्यक्तिगत तौर पर बच्चा गोद लेकर साथ रह सकते हैं। लिव इन में रिलेशन में संपत्ति के बंटवारे को लेकर क्या कोई नियम है? रिलेशनशिप से अलग होने पर गुजारा भत्ता की मांग लंबे समय से चल रही है। इस तरह की मांग करने वालों का कहना है कि supreme court के जजमेंट में लिव इन को मान्यता मिली है, ऐसे में अब इसे भी मान्यता मिलनी चाहिए। दूसरा है, लिव इन में रहने वाले दो लोगों की संपत्ति और उस पर दावे को लेकर कोई कानून नहीं है। ऐसे में दो लोग जो लिव इन में हैं उनकी संपत्ति पर उनका ही अधिकार होता है। और तीसरा है कि लिव इन में पैदा होने वाले बच्चे अपने माँ-बाप के अलग होने के बाद दोनों से संपत्ति की मांग कर सकते हैं। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.